इस वीडियो में मैं आपको बताने वालों फ्रेंड्स कि आप Poco C31 वाल फोन में आप अपने मोबाल फोन का फॉन्ट स्टाइल कैसे चेंज कर सकते हैं मतलब जो आपके मोबाल के लिखावट होता है टेक्स्ट का तो आप इसका स्टाइल कैसे चेंज करेंगे चलिए इस वीडियो में मैं आपको बता देता हूँ तो इसके लिए आप जाएंगे Poco C31 वाल फोन के सेटिंग में फिर यहाँ पर आप नीच आएंगे नीच आने पर आपको यह डिस्प्ले का उप्सन मिलेगा आप इस पर क्लिक करेंगे इसमें नीच आएंगे तो आपको यहाँ एक उप्सन में जाएगा सिस्टम फॉन्ट का आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपका मॉबाइल डेटा यानि की इंटरनेट आन होना चाहिए तब देखिए यहाँ पर आपके सामने बहुत से फॉन्ट अस्टाइल सेट करने का उप्सन आ जाएगा आप देख सकते हैं नीचे बहुत से फॉन्ट अस्टाइल है तो आपको जो भी फॉन्ट अपने फॉन में सेट करना है उस उस फॉन्ट पर क्लिक करेंगे और click कर देने के बाद यहाँ पर कुछ इस तरीके का page आ जाएगा जिसमें आप यहाँ से यह देख सकते हैं कि अगर आप इस font को set कर देंगे तो आपके मौहल phone में font किस तरीके से दिखेगा अब देखें अगर आपको इसे अपने phone में set करना है तो set करने के लिए आप यहाँ फिरी पर click करेंगे तो यह जो है यहाँ पर download होना शुरू हो जाएगा यहाँ पर आपका internet on होना चाहिए मैंने पहले ही आपको बता दिया है आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा phone download हो रहा है और जब यह पूरी तरीके से download हो जाएगा तो आपको यहाँ पर apply का option मिल जाएगा तो आप देख सकते हैं apply का option आगया अब आप यहाँ apply पर click कर देंगे और आपको अपने phone को reboot करना होगा जिसके लिए आप यहाँ reboot पर click कर देंगे reboot पर click करने से यह होगा कि आपका phone एक बार जो है बंद होकर फिर से on हो जाएगा और फिर आपके phone में font change हो जाएगा यानि कि आपने जो font select किया है वही font आपकी mobile में लग जाएगा तो इस तरह के साब जो है focus c31 phone में आप जो है font style को change कर सकते हैं वीडियो पसंद आया है लाइक करके चैनल को subscribe जरूर करिएगा